मकर रासी वालों का आज का रासी फल यानी की एक अगस्त दो हजार बीस का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आज का दिन आपके लिए कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ एक अगस्त दो हजार बीस के पंचांग के बारे में आज तिथी है त्रियोंदसी नक्छत्र है मूल पक्छ है सुकल पक्छ दिन है सनी बार आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पांच बज के बे आलीस मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है साथ बज के इग्यारह मिनट में रितू है वर्सा आज का दिन काल है तेरह घंटे उनतीस मिनट का महिना है स्राबन आज के दिन सुब्ह समय सुर्य होता है बारह बजे पी एम से बारह बज के चौबशन मिनट पी एम तक तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुने और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने तो अब हम आगे बढ़ते हैं सब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के कामकाज काड़ च्छतर के बारे में मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर और शानदार है आज के दिन आपके कामकाज में आपके काड़ च्छतर में आपके पु लोगों के शहायता से आज के दिन आपके कामकाज में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत जयादा मिलेगा। वैसे अगर आपके दामपत्य जीबन की बात करें तो दामपत्य जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाने से बहुत जयादा नीचे है। आज के दिन अगर अपने जीबन साथी से आप बहुत जयादा उमीद रखते हो तो जयादा उमीद आपके बैबाहिक जीबन को उदासी की ओर ले जाएगा इस बात को आप याद रखें इसके बाद है आपका स्वास्त तो स्वास्त के द्रिष्टी कौन से आपका शम है अच्छा भी इतने वाला है आप में से जो भी लोग आज से पहले बीमार थे जिनका श्वास्त साथ नहीं दे रहा था तो आज के दिन आप चिंता बिलकुल भी ना करें क्योंकि आज के दिन आपके सेहत में सुधार बहुत जयादा होगा और आपके शुवास्त में कहीं कोई पड़ेसानी आपको नहीं होगा। इसके बाद है आपका धनसंपती, मित्रों पैसों के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है। आज के दिन दैनिक जीबन यापन के लिए आपके पास पैसे काफी जयादा मातरा में रहेंगे और पैसों की कहीं कोई समस्या आज के दिन आपको नहीं होगी। आज के दिन अपने घर पडिवार में आप सभी लोगों के शाथ अपने संबंध को मजबूत करने का प्रयास करें क्योंकि संभब है आज के दिन आपके घर पडिवार में किसी विक्ती के शाथ आपका शंबंध खराब हो जाएगा, कमजोर हो जाएगा मित्रों आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है पारदर्सी और घुलाबी आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है छे यणी की सिक्स इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर होगा तो उपाई बहुत ही ज्यादा आसान है आज के दिन आप अशनान ध्यान करने के बाद पीपल के ब्रिक्ष में तामबे के पात्र से जल अर्पित करें जल चढ़ाएं और जल चढ़ाने के बाद पीपर के पेर को आप प्रनाम बिल्कुल भी ना करें आप जल चढ़ाने के बा वहां से सीधे वापस हो जाए आपका शमय सांदर हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगा सेयर कर दें धन्यवाद